जहासी में दिल को दहलाने वाली घटना सामने आई है यहां महरानी लक्ष्मीबाई मेडिकल कॉलेज में बीती रात आग ने कहर बरपाया और मेडिकल कॉलेज के SNCU अच्वानक से आग लगने से दस नवजात बच्चों की मौत हो गई इस घटना को लेकर यूपी सरकार पूरी तरह से अलट मोड पर है मुखी मंतरी ने घटना का तुरन संग्यान लिया और मौके पर डिप्टी सीम और स्वास्त मंतरी बिजेश पाठक को बेजा उन्होंने नवजात शिशों के परिवार वालों से मुलाकात की डिप्टी सीम ने अरिवार को पांच-पांच लाग की आर्थिक मदद और घायलों को पचास-पचास अजार की आर्थिक मदद देने का ऐलान किया गया पियम मोडी के ओर से भी म्रतिकों के परिजनों को दो-दो-लाग की आर्थिक साहता देने का ऐलान किया गया तो ज्वासी में हुए हादसे में दस बच्चों की जीवन लीला समाप्त हो गई और घटना के बाद लोगों की चीक पोकार चारो ओर मच गई ग्राउंड जिरो से जी उपी उत्राखन संबादाता की एक्स्क्लूसिव रेपॉर्ट देखिए जासी के महराणी लक्षीवाई मेडिकल कॉलेज में कल जिस तरीके से निकांट हुआ इस निकांट में अभी तक दस बच्चों की बौत हो चुकी है जो ओपीशियल पुष्टी है और 46 बच्चे जो से थे जिनका उप्चार जो है यहां के इस्पताल में विया जा रहा है जो इमर्जैसी वाड है वहाँ पर बखती है और इसमें से भी फिलाल एक बच्ची को डिश्चार्ज कर दिया गया है आपको यह वही नवजास शिशू वाड है जहां पर यह घटना हुई कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कुछ नहीं मिली कि यहां पर जानगारी हम बाद में जब हम यहां फे निकल चुके तो गए एक गंटा पहले को अपके बाद में हमने अपने बच्चे को उसके बाद में हमें चानकारीं ज़ी कि एनस्यू तो शिलेंडर लिकेज हो गया है मंहला आंग बगर्या लगेजा आभ यह थे यह बट्चे की हालत क्या है निला है अए मिला नाइञ शक्रेश्थ हें कमेंक जब जाना लगगेए अब भागे जाना भचानें अब अपको बिश्चाक weillagór पॉल्टीप है में जरनसे युद है। तो चार-पाँच बच्चे बताएं मेरे बच्चा नहीं है। चोटा सा है, साथ महीने का, इसलिए भरती क्या था, और सास लेने में तिक्का थो रही थी, अब क्या हाला है बच्चे की? अब बच्चा जल गया है, पूरा खतक नहीं है। झार खतक की?